तो गाइज़ ये देख रहे हो आप ऑल न्यू Royal enfield की hunter three fifty. ये जो आप पर्टिकुलर वेरिएंट देख रहे हो ये है इसका रेट्रो वेरिएंट यानी कि बेस वेरिएंट, और जो ये आप वेरिएंट देख रहे हो ये है इसका मेट्रो वेरिएंट। दो वेरिएंट के अंदर जो है कंपनी ने इस बाइक को लॉन्च किया है, रेट्रो एंड मेट्रो। और मेट्रो में जो है आपको रेबल भी मिल जाएगा। जो ये पर्टिकुलर था ना, ये मेट्रो रेबल था, इसका जो ऑन रोड प्राइस पड़ता है गुड़गांव हरियाणा में वो है one lakh ninety one thousand rupees. बाकी अलग जगह पर अलग डिस्ट्रिक्ट पर जो है ये प्राइस वेरी कर सकता है। और जो ये आप रेट्रो वेरिएंट देख रहे हो hunter three fifty का, इसका जो ऑन रोड प्राइस पड़ता है गुड़गांव हरियाणा में one lakh seventy one thousand rupees है। तो वही चीज़ जो है इसमें भी आप लोग को मिल जाएगी। और काफ़ी सारे कलर ऑप्शन जो है इन बाइक में आप लोग को देखने को मिल जाएंगे। टोटल आठ कलर ऑप्शन मिलेंगे जो कि आपके नीचे स्क्रीन पे आ रहे होंगे। ये सारे कलर ऑप्शन जो है इस बाइक के अंदर दे रखे हैं। अगर जैसे आप इन बाइक की वेटिंग पीरियड देखोगे तो पैंतालीस डेज़ की मिलती है। अगर आप Odyssey Automobile से इस बाइक को परचेज करना चाहते हैं तो डीलरशिप का जो कॉन्टैक्ट नंबर है नीचे स्क्रीन पे आ रहा होगा, यहाँ से आप इनको कॉन्टैक्ट कर सक कॉन्टैक्ट करके जल्द से जल्द और अच्छे रेट पे जो है बाइक को परचेज कर सकते हैं। जो इन बाइक के अंदर की मिलती है कुछ इस तरह की अवेलेबल होती है, बिल्कुल सिंपल सी की आती है दोनों ही वेरिएंट के अंदर। अब भैया दोनों ही वेरिएंट के अंदर बिल्कुल सिंपल सी ही की अवेलेबल होती है। और हैंडल बार भी जो है यहीं से लॉक हो जाता है। अब इनमें फ्रंट प्रोफाइल से बात की जाए कि क्या क्या डिफरेंस जो है इन बाइकों में आप लोग को मिल जाता है। दोनों वेरिएंट में डिटेल में कंपैरिजन करूंगा कि क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। दोनों बाइकों में क्या है आप लोग को हेलोजन बल्ब के साथ में हेडलाइट मिलती है, बट जो आप ये इसका मेट्रो वेरिएंट देख रहे हो इसमें क्या है एक नीचे छोटा सा बल्ब जो है एक्स्ट्रा अवेलेबल हो जाता है। डी आर एल्स जो है दोनों बाइकों में नहीं मिलती हैं। इसमें भी जो है छोटा सा बल्ब जो आप लोग को अवेलेबल नहीं होता है, बट हेलोजन के साथ में इसमें हेडलाइट अवेलेबल हो जाती है। जैसे इनके ब्लिंकर्स देखोगे रेट्रो वेरिएंट में भी हेलोजन बल्ब के साथ में मिलते हैं, बट ये देखो ब्लिंकर का डिज़ाइन इसमें कुछ देखने में इस तरह का मिलता है जो कि देखने में अच्छा नहीं लगता। बट जो ये मेट्रो में देखोगे है तो हेलोजन के साथ में, बट देखने में भाई इसका डिज़ाइन अच्छा लगता है। ऐसे सीरीज़ में जो है आप एल ई डी इंडिकेटर भी जो है इसमें इंस्टॉल करा सकते हैं। टेलीस्कोपिक ही दोनों बाइकों के अंदर फोक्स मिलता है फ्रंट वाला। जो आप ये मेट्रो वेरिएंट देख रहे हो ड्यूअल चैनल ए बी एस के साथ में आ जाती है, यानी कि फ्रंट वाले टायर में भी जो है आप लोग को डिस्क ब्रेक और ए बी एस मिल जाता है, और जो पीछे वाला टायर है उसके अंदर भी डिस्क ब्रेक एंड ए बी एस मिल जाता है। जो ये मेट्रो वेरिएंट है इसके अंदर जो फ्रंट वाला टायर का डिस्क ब्रेक है ये बाइब्री का मिलता है, तीन सौ एम एम का जो है फ्रंट डिस्क आता है इसके अंदर, और इसके अंदर अलॉय व्हील का ही ऑप्शन आता है मेट्रो वेरिएंट में। ट्यूबलेस टायर जो है इसके अंदर अवेलेबल हो जाता है। सी एट का बेसिकली ये टायर दे रखा है। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो एक सौ दस सत्तर बाई सत्रह इंच का जो है इसके अंदर टायर अवेलेबल होता है। रिफ्लेक्टर भी जो है इसके फोक्स पे अवेलेबल हो जाते हैं। जो ये रेट्रो वेरिएंट है इसमें बाइब्री के डिस्क ब्रेक नहीं मिलते हैं, बट जो डिस्क ब्रेक का साइज़ है वो तीन सौ एम एम का ही मिलता है। सी एट के ही इसके अंदर टायर आते हैं और इनका टायर सेक्शन आता है hundred eighty by seventeen inch का आता है। डायमीटर तो सेम है, बट जो टायर की जो प्रोफाइल है वो चेंज हो गई है मेट्रो रेट्रो में, दोनों में अलग में।
जो दोनों बाइकों के अंदर ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है वो एक सौ पचास एम एम का मिलता है, और जो कर्व वेट मिलता है इस रेट्रो वेरिएंट में वो one seven one seventy seven K G का मिलता है। जो मेट्रो वेरिएंट के अंदर कर्व वेट मिलता है वो एक सौ इक्यासी के जी का मिलता है। आठ सौ एम एम की जो है hunter three fifty में सीट हाइट मिलती है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी दोनों ही बाइकों बिल्कुल सेम है, जाहिर सी बात है। तेरह लीटर की जो है फ्यूल टैंक कैपेसिटी आती है, ढाई लीटर तक जो है इन दोनों बाइकों में फ्यूल रिजर्व में रहता है। और जो इंजन है वो भी दोनों ही बाइकों में सेम ही मिल जाता है, थ्री फिफ्टी सी सी का। कहने को थ्री फिफ्टी है बट है वो three forty nine C C, जो कि प्रोड्यूस करता है twenty point two B H P and twenty seven N M का टॉर्क ये प्रोड्यूस करता है। पैंतीस के एम पी एल से लेकर चालीस के एम पी एल तक की जो है ये जो माइलेज है आपको hunter three fifty ईजिली निकाल के दे देगी। टॉप वेरिएंट देखने के बाद बेस वेरिएंट देखोगे तो भाई थोड़ा सा तो ये लगता है कि भाई हाँ थोड़ा सा अजीब सा है। बाकी दोनों बाइकों के अंदर क्या है, सिंगल ही हॉर्न मिलता है, आगे की तरफ में कोई भी रेडिएटर अवेलेबल नहीं होता है। अभी डिफरेंस दिखाई जाए तो इनके हैंडल बार पे भी आप लोग को डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो ये मेट्रो वेरिएंट है इसके हैंडल बार पे आप लोग को यहाँ पे जो सेल्फ स्टार्ट का स्विच है कुछ इस तरह का मिलता है, और हैजार्ड लाइट भी जो है मेट्रो वेरिएंट मिल जाती है। और इस साइड में इसका हाई बीम लो बीम करने के लिए आगे की तरफ में आई बटन मिलता है जो कि इसकी एम I D को कंट्रोल करेगा, और ये इसके इंडिकेटर का, और हॉर्न कुछ इस तरह का अवेलेबल होता है। स्पीडोमीटर देख लो, इसका एनालॉग में आता है, और जिसके जो एम I D दे रखी है वो आप लोग को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं आई बटन से। इसके अंदर इंफॉर्मेशन ओडोमीटर है, ट्रिप ए है, ट्रिप बी है, ट्रिप एफ है, जब फ्यूल रिजर्व में रहेगा, फ्यूल गेज है, टाइम है, और गियर भी जो है इसके अंदर शो करता है कि बाइक आपकी कौन से गियर में आप राइड कर रहे हो। ड्यूअल टोन में दे रखी है बेसिकली। और जो ये आप रेट्रो वेरिएंट देख रहे हो इसके अंदर क्या है, स्पीडोमीटर तो एनालॉग में दे रखा है, बट जो इसकी एम I D है ना बहुत बेसिक सी दे रखी है, सिर्फ फ्यूल गेज है, ओडोमीटर है बस, और इसके अंदर टाइम वगैरह गियर वगैरह कुछ भी चीज़ें शो नहीं करता है। और दोनों ही बाइकों में जैसे देखोगे तो आप लोग को यू एस बी के लिए चार्जिंग सॉकेट भी अवेलेबल हो जाता है रेट्रो में एज वेल एज मेट्रो में। दोनों ही बाइकों के अंदर मतलब इस hunter three fifty के अंदर क्या आप लोग को five speed constant mesh gear box मिल जाता है। वेट मल्टीप्लेट ही बाइक के अंदर क्लच आती है। फुट पैक्स देखने में कुछ इस तरह के अवेलेबल होते हैं। जो ये मेट्रो वेरिएंट है इसके अंदर तो आप लोग को डबल स्टैंड मिल जाता है, बट जो रेट्रो वेरिएंट है इसमें डबल स्टैंड अवेलेबल नहीं होता है। वही चीज़ है, एक बार जैसे टॉप वेरिएंट देखने के बाद भाई नीचे वाले वेरिएंट देखते हैं तो देखने में थोड़ा सा तो अजीब सा लगता है। सीट दोनों के अंदर सिंगल ही मिलती है, बट अभी डिफरेंस दिखाता हूँ। देखो सिंगल सीट दे के स्प्लिट नहीं आती है, और पीछे जो है इस मेट्रो वेरिएंट में कुछ इस तरह के ग्रैब्स मिलते हैं जो बैक सपोर्ट का काम नहीं करेंगे। बैक सपोर्ट आप एसेसरीज में ले सकते हैं। और जो ये रेट्रो वेरिएंट है इसमें कुछ इस तरह के ग्रैब्स मिलते हैं, हल्का सा जो है बैक सपोर्ट का भी काम कर देता है। डबल स्टैंड में लगाते हैं तो यहाँ पे भाई कुछ भी ग्रैब्स वगैरह प्रोवाइड नहीं कर रखे हैं, तो थोड़ी सी दिक्कतें इस बाइक के अंदर आती है। और सीट कवर देखो इसके अंदर बिल्कुल सिंपल सी दे रखी है रेट्रो वेरिएंट में, और जो मेट्रो वेरिएंट है इसके अंदर थोड़ी सी आप लोग को स्टाइलिश मिल जाएगी। बाकी सीट कवर भी आप एसेसरीज में ले सकते हैं।
जो टेल लाइट है एल ई डी में अवेलेबल होती है, बट ये चीज़ देखोगे यहाँ पे भी इसके अंदर एल ई डी दे रखी है मेट्रो वेरिएंट में, बट रेट्रो वेरिएंट में क्या है, टेल लाइट है वो इसकी हेलोजन बल्ब के साथ में दे रखी है और यहाँ पे भी आप लोग को जो है हेलोजन बल्ब ही अवेलेबल होता है। जो मेट्रो वेरिएंट है पीछे डिस्क ब्रेक मिल जाता है, दो सौ सत्तर एम एम का जो है पीछे वाला डिस्क ब्रेक मिलता है, सीएट के टायर मिल जाते हैं और जो टायर सेक्शन है वो एक सौ चालीस सत्तर बाई सत्रह इंच का अवेलेबल होता है। और जो रेट्रो वेरिएंट है वो तो पता है आप लोग को स्पोक से आते हैं, इसके अंदर एक सौ बीस अस्सी बाई सत्रह इंच का जो है इसमें पीछे वाला टायर मिलता है, यानी कि टायर की चौड़ाई भी कम मिलती है बट डायमीटर जो है वही सेम मिलता है। भाई पीछे की लुक भी जो है इस मेट्रो वेरिएंट की ही आपको देखने में काफ़ी बेहतरीन सी लगेगी। अब इन बाइक की मैं एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ, एक ही बाइक को सुना दूंगा, दोनों की बिल्कुल सेम ही है यार, गियर में से निकालनी पड़ेगी, इसी की सुना देता हूँ। तो कुछ इस तरह की जो है इनके अंदर एग्जॉस्ट साउंड मिलती है। और जैसे इसके हैंडल बार भी देखोगे ना, ये देखो ये सिर्फ इतना से मिलता है, आगे वाला पार्ट से नहीं मिलता है। और जो ये मेट्रो वेरिएंट है इसमें क्या है आप लोग को प्रॉपरली मतलब अच्छा सा हैंडल मिलता है, ग्रैब्स भी अच्छी मिल जाती है, थोड़ा सा ही ज़्यादा मिलता है, बाकी इतना कोई मेजर सा डिफरेंस नहीं मिलता है। और जैसे इनके जो आप ये लीवर देख रहे हो ना, उनके अंदर भी डिफरेंस दिया हुआ है मेट्रो वेरिएंट में और रेट्रो वेरिएंट में। तो भाई लगभग लगभग बीस हज़ार रुपये का डिफरेंस आता है। बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करके जो आप लोग को ये सारी चीज़ें इस इस मेट्रो वेरिएंट में एक्स्ट्रा मिल जाती है। तो ये सारे डिफरेंस थे इस Royal enfield की hunter three fifty में, मेट्रो वेरिएंट में as well as retro variant में। होप करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको नहीं आई है तो नीचे आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर नीचे सोशल मीडिया के लिंक्स मैंने डाल रखे हैं वहाँ से पूछ सकते हैं। अगर आप Royal enfield की कोई बाइक परचेज करना चाहते हैं तो डीलरशिप का जो कॉन्टैक्ट नंबर है नीचे स्क्रीन पे शो रहा होगा, आप इनको यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। पैंतालीस डेज़ की जो है इन पे वेटिंग है, बाकी कोशिश रहेगी आपको बाइक जल्द से जल्द जो है डिलीवर कर दी जाए। वीडियो कहीं पे एंड करते हैं। वीडियो पसंद है लाइक करना, चैनल में हो तो सब्सक्राइब करना। Take care, bye bye and thank you so much.